हेलो गाइस, वेलकम तो हेवी कोडिंग, पेच पी लारावल टुटोरियल सीरीज के अंदर आज हम सीखने वाले फॉर्म वैलिडेशन, इसे प्रीवेस टुटोरियल में मैंने आपको बताया था कि हम यहापर फॉर्म का डेटा किस तरीके से कंट्रोलर के अंदर लेकर जाते ह है जिस मे belongings यह पर उस कड़ा है तोकि हम इस को कहते हैं यहापर फॉर्म के फया मिलडेटी कर आके बेजर को यूजर को भी देटा को क्रॉस ना कर पाए तो चलते काई कि सीखते कि क्स तरीके साम इसको कर सकते हैं तो हमें यहां पर कहा करना है? जो हमारा request method था, यह हमार पर सारा data लिकर आर था, और इस request method से हमें यहां पर validation लगाना है, तो हम यहां पर लिखेंगे request, validate, और इस validate के अंदर हम लगाएंगे एक array, क्योंकि हम यहां पर multiple validation लगाने वाले, हर एक input type टाइप पे, तो सबसे पहले चाहते हम लगाएंगी वह होगा हमारे पास full name तो हम यहांपर लगा रहें सबसे पहले full name पर अ हैं यहांपर कर ले तो full name और full name के अंदर array pass कर देंगे जो सबसे पहला मैं दोना है हमारे पास वो है validation rule है वो है required का तो required का करता है कि यह बताता है कि आपको यह data डालना ही डालना है तो यह चीज में required यहाँ पर use कर क्या से रहा हूँ तो Laravel के अंदर यह सारे यहाँ पर function already provide की गए जितने भी roles है यहाँ पर required से लेकर कोई minimum है, कोई maximum है, कोई confirm है, कोई date है तो यह सारी चीजे हमें यहाँ पर already provide की गई है इसकी link मैं आपको provide कर दूँआ, तो आप इसका use करके देख सकते हैं क्योंकि हम सारी चीजे use नहीं कर सकते हैं अभी तो चलते हैं यहाँ पर हमने लगाया है भी required तो required हमने यहाँ लगा दिया है और अब साथी साथ हम यहाँ लगा लेंगे email के उपर भी तो email हम यहाँ पर कर लेते हैं email password और mobile इन चारों पर हम यहाँ पर required लगाएंगे और अलग-अलग यहाँ यहाँ पर validation देखे हैं किस तरीके सा हम इसको चला सकते हैं कर लेता हैं यहाँ पर इसको copy और यह as an array है तो हम लगा देते हैं यहाँ पर comma तो दूसरी चीच आगी हमार पास email की और तीसरा हमार पास password फिर सके बाद आया है हमार पास mobile तो हमने यहाँ पर यूज कर लिया इस चीच को अब यह सारी चीचत required है इमेल के अंदर क्या है मैं आपको बताए तो email एक format होता है जिसके अंदर हम एक complete email डालता है तो अगर वो यहाँ पर email डाल दे रहा है और वो as an email format में नहीं है तो क्या होगा यहाँ पर तो इस चीच के लिए हम यहाँ पर यूज करेंगे email का तो वह मैं आपको बता देता और जैसी मैं यहाँ पर इसको required करता हूं तो आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर क्लिक कर रहा हूं तो वापस से मुझे easy form पर लेकर आ रहा है तो यह क्या बता है कि भाई अब इसको आप पास नहीं कर सकते जब तक आप इसके अंदर data नहीं फिल करेंगे अब यह ची PHP end करा अब इसके अंदर हम क्या ego करा लेंगे हम direct भी इसके अंदर ego करा सकते थे जैसे मैं यहाँ पर बिना विदाउट PHP के यूज करूँ ब्लेट टेंपलेट से तो हम यहाँ पर लिखूँगा dollar errors यह बना बनाया function लारावल को dollar errors all तो जैसे मैं यहाँ पर errors को all कर दूँगा तो यह क्या करेगा हूँ उस function को चला देगा और यहाँ पर सारे error मुझे शो करने लग जाएगा तो यहाँ पर आगया page title तो जैसे मैं यहाँ पर submit पर क्लिक कर रहा हूँ तो अब यह बता रहा है कि string must be an array तो चलते इसको एक बार देख लेते कि क्या यह error generate कर रहा है error बता रहा है कि मुझे यहाँ पर multiple यह चीज़े हैं तो इसके लिए हम चला लेते हैं PHP कोई तो चलते हैं यहाँ पर आते add PHP और यहाँ पर कर लूँ हमें add PHP अब इसको करा लेते हैं एक बार echo PHP के अंदर ही use होएगा हमें सिर्फ प्रिंटार नहीं कराना है मुझे यहाँ पर क अब यहाँ पर यूज़ेंगे प्रिंटार का तो सेव कर लिए मैंने इसको अब चलते हैं एक बार रिफ्रेश करता हूं तो यहाँ पर बता रहा है अरे नल क्यों बता रहा है अभी हम रपस कोई अरर नी जैसी में submit पर क्लिक कर रहा हूं तो अब यह बता देगा the full name field is required the email field is required the password field is required the mobile field is required तो as an error में मुझे यह सारा data दिख रहा है अगर मैं यहाँ यहाँ पर यूज़ कर लेता हूं वो सिर्फ उसी को यहाँ पर दिखाए तो एक बार फिर से refresh कर लेता हूं और जैसी में submit पर क्लिक करता हूं तो उसका data है यहाँ पर मुझे इसके नीचे print कराना है तो उस चीज़ को हम कैसे कराता है अम मुझे इसके ज़र्द दिए सिर्फ हमें checking के लिए चीए था तो हमें और इसके अंदर मुझे उसका नाम देना जो भी एरर मेरे को यह दिखाना है तो फुल नेम का एरर मुझे दिखाना है और यहाँ पर मैं कर दूँँगा एरर तो यहाँ पर यहाँ एरर एंड हो जाएगा अब इसके अंदर जो भी message आ रहा वो कैसे print होगा तो हमें यहाँ अब लेट लिखना और लिखना dollar message यह इसका predefined function है इसी तरह काम करेगा जैसे आप यहाँ पर लिखेंगा dollar message तो जो भी error होगा यह वो मुझे show करके देगा जैसे submit पर click करता हूं तो आप देख सकते तो full name feed is required तो इसका error आप यहाँ पर देख चुका है तो ऐसी हम करेंगे य पासवर्ड पर पासवर्ड भी यहाँ पर शो करतेगा इसके बाद हम करते हैं अगर mobile पर तो यह करतेगा मुझे mobile का error शो जैसे अब मैं फिर से submit पर click करता हूं तो यह सारा error मुझे show कर रहा है इसके बाद हम क्या कर लेते हैं यह data को यहाँ पर fill कर लेते हैं और email भी मैं डा देते हैं इसके अंदर test और test की जगा मैं अभी email नहीं डाल रहो हूं मैं अगर मैं इसको input type कर दो टेक्स्ट में यह हमार पास email है इंपृट्ट टैप है मेरेपर text है, input टैप इमेल नहीं is by text अभी मैं इस के लिखे दाल देता है password, और यह के दाल देता हूँ जैसे मैं यहापर submit पर click कर रहा हूं तो हमार पर data की हो चुछा तो यह चूझे कर रॉंग है, हम पर here Secret is right, सब्सक्राइब z को टेक्स्ट कर देता है, जैसे यहाँ पर अगर input type email कर रहे हैं, अगर मैं यहाँ पर कर देता हूँ, input type email, save कर लिए हैं मैंने इसको, और refresh कर देता हूँ, अब जैसे मैं यहाँ पर enter rate करता हूँ, यहाँ पर email की field required होगी, तो हम यहाँ पर कर लेते, data submit, और यहाँ पर अगर मैं कर देता हूँ, कुछ भी लिख देता हूँ, admin लिख देता हूँ, password लिख देता हूँ, mobile लिख देता हूँ, तो mobile number यहाँ पर आ चुका, जैसे मैं submit कर रहे हैं तो यह बता रहे हैं कि आपको email डालनी है, तो हम यहाँ पर email की जगह अगर मैं यहाँ पर try करूँ मैं इसको cross करने की try करता हूँ तो इसको मैं कर दूँँगा email text तो आप वो text हो चुका आप देखते हैं कि submit होता नहीं होता तो जैसी मैं submit कर रहा हूं तो यह submit हो गया तो ऐसे क्या हो गया एक spammer ने आपके यहाँ पर कुछ भी data को इंसर्ट करा दिया अगर माने email मांगी तो email नहीं आई तो इस चीच को हम cross site refer system बोलते हैं जिसमा भी लगावा CSRF token एक तो वह generate हो रहा है दूसरा हम यहाँ पर कर रहे हैं form validation तो form validation के लिए अगर चाहें यहाँ पर email भी लगाओ अगर वो cross कर जा रहा हो तो उसके लिए हम यहाँ आप लगाएंगे email तो जैसे जैसे आपको देते जाना तो आपको multiple use करनी है तो आप इसको use कर सकते हैं और यहाँ पर हमने लगा दिया email pipe का यहाँ पर use कर सकते हैं इसको हम कहते है pipe symbol और जैसी मैंने pipe symbol use करा तो required email आया अब इसको अगर कोई कर देता है inspects a change input type text नहीं हाँ टेक्स्ट ही अगर मैं लगा दू यहाँ इसको submit ही कर देता हूं तो अब यह मुझे बताएगा the email field must be a valid email address तो इस तरीके से हम इसमें email लगा सकते हैं अब अगर मैं mobile phone का लगाना चाहूं तो मैं यहाँ यहाँ पर कर देता हूं मिनिममम 10 कि मैं mobile phone मुझे मिनिममम 10 चाहिए और मैं यहाँ पर कर देता हूं तो अभी बताएगा the mobile field must be at least 10 character कि मुझे हाँ पर mobile field होनी चाहिए अब एक और चीज़ें इसके अंदर कि अगर मैंने यहाँ पर data तो validate करा लिया बट जो पुराना data मालनो पर मैंने इतना ही data परङाँ और इसको मैंने गलत भर दिया इसको भी मैंने सही भर दिया और र्जैसी मैं यहाँ पर इसकी जगाँ, इसका validation अभी खराब कर देते हैं इसको हम कर देते है Input टाइट,тории, अब हमने यहाँ पर गलत data बर दिया तो वो सिर्फ इसका दिखा रहा कि आपने यहां पर इमेल नहीं डाल दी बट बाकी डेटा भी यहां से जा चुका है तो उस चीज को सेव कैसे करें कि वह लग ओल्ड डेटा कैसे सेव हो तो चलते हैं यहां पर ब्लेट टेंपलेट पर आते हैं वापिस से तो इसकी जो वैल्यू है वह पास करने पड़े ही त यहां पर यहां पर हम यूज करेंगे ओल्ड नाम का फंक्चन प्रिटिफान फंक्चन ने ओल्ड वैल्यू उसको वोल्ड करके रखता है तो जिस भी आपको इनपूट टाइप का चाहिए तो उसका हमें यहां पर नेम प्रोवाइड कर देना है तो मैं जैसे इसको कोपी और पेस्ट यहां पर भी डाल देते हैं और इस चीट को हम डाल देंगे यहां पर भी तो मुबाइल मैंने यहां पर सेलेट कर लिया पासवर्ड मैंने यहां पर सेलेट कर लिया और इमेल इमेल फुल नेम तो मैंने यहां पर कर लिया इसको सेव चलता हूं यहां पर और अब इसके अंदर डेटा प्रवाइड करते हैं और यहां पर करते हैं मैंने test at gmail.com पासवर्ड भी मैंने यहां पर डाला बट मुबाइल नंबर में कम डाल रहा हूँ जैसे मैं आपर submit बटन हिट करता हूँ तो अभी का रहा है डेटा तो मैं पासवर्ड का डेटा अभी इसने नहीं आ है तो देख लेते हैं कि पासवर्ड का क्या है सेनेरियो है यहां पर old password त आप देखते हैं पासवर्ड की वैल्यू ले पार रहा है यहां पर यहां पर पासवर्ड है इस वजह से यहां पर यह वैल्यू ले पार रहा है यहां पता नहीं क्या प्रॉब्लम है इसके अंदर एक बार फिर से डेटा को फील यहां पर मैं बर देता हूँ एड्मिन यहां मैं submit पर hit करता हूँ तो यहाँ पर password का अभी भी error generate कर रहा है कि मतलब इसका यह old data नहीं ले रहा है password का क्योंकि यहाँ पर मैंने लिगा input type name password बिल्कुल password एक दम correct है values की password नहीं RIS को कर देते password इसको एक बार password ही कर देते और चलते हैं यहाँ पर एक बार फिर से refresh कर लेता हूँ यहाँ पर name add कर देते हैं यहाँ पर भी इधर password डाल देते हैं और इधर mobile come तो जैसे मैं यहाँ पर enter hit कर रहा हूँ तो problem अभी password पर आ रहे हैं इसको देखते हम क्या problem है next video में इसको solve करेंगे कि क्या issue आ रहा था इसमें और अभी क्या आ रहा है इसके अंदर mobile number 10 at least आपको डालने तो 123456789 10 और यहाँ पर password डाल देते हैं जैसे मैं minimum लगाए हम इसके अंदर maximum भी लगा सकते हैं इस तरह के सा हमार पास maximum भी यूज़ हो सकता है कि maximum जद्ध से जद्ध हम 12 का use कर सकते हैं minimum 10 है हमार पास पासवर्ड है हमार पास required है email है यह सारी चीज़े हमार पास लग रही है तो validation के अंदर यह सारी चीज़े perfect है यहाँ पर जो old है वो भी password के लिए काम नहीं कर रहा है एक बार इसका name change कर देते हैं मैं कर देते हैं इसको employee password EMP password आप इसको एक बार चला कर देखते हैं क्योंकि password इसका अंदर एक predefined function भी है Laravel के अंदर जो कि confirm password इसका लिए यूज़ होता है तो password भी मैंने हापर लगा दिया EMP password अब एक बार refresh करते हैं और सिर्फ अभी password की value को store कर कर रखते हैं तो password अब मेरे पार store हो चुका है तो password यहाँ पर already इसका एक function भी है तो हमने कर लिया है यहाँ पर heavy coding वो इसलिए नहीं कर रहा है है हाँ पर validation क्योंकि password store होना ही नीची तो अगर इसको कुछ नाम दे रही है मैंने क्योंकि Laravel के अंदर predefined function बना होगा है यूज कर रहे हैं इसके अंदर काफी सारे function है जब हम एक CRUD application बनाएंगे तो हम आपको बताऊंगो कि unique feature कैसे निकालने इसके अंदर और इसके अलावा आप यहाँ पर यहाँ से read out कर सकते हैं मैं इसके link आपको provide कर दूँँ आप यहाँ पर directly Laravel के documentation पर आ सकते हैं validation के अंदर validation rules पर आप जैसे क्लिक करेंगे यह सारी चीज आपको मिल जाएगी अगर कुछ भी doubt रह गया तो मुझसे comment section के अंदर ज़रू पूछना इस वीडियो में इतना ही thank you so much